हाय फ्रेंड्स, अभी ये जो टाइम चल रहा है 22 जून से लेकर के 26 जून तक का टाइम था अम्बुबाची मेले का। वीडियो थोड़ी थोड़ी लेट आई है, so I am really sorry for that. लेकिन हाँ, ये अम्बुबाची मेला जो है इसमें कामाख्या माँ की पूजा अर्चना होती है। असल में तो नहीं होती है, कपाट मंदिर के बंद किए जाते हैं क्योंकि ये टाइम माँ के राजोत्सव होने का टाइम होता है। ओके, और इसीलिए बट then ये टाइम शक्तियों के बहुत एक्टिव होने का भी टाइम होता है, ठीक है। अच्छा, इससे रिलेटेड एक सक्सेस स्टोरी भी आई हुई है, वो भी बताऊंगी, लेकिन आप लोगों को सिर्फ इतना बता रही हूँ कि अभी फ़िलहाल माँ का जो मंत्र है क्लीम क्लीम कामाख्या क्लीम क्लीम नमः, जिसे हम आकर्षण के लिए, प्रेम के लिए, हर चीज़ के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, तो आप सब चाहें तो जितनी जल्दी हो सके इन मंत्रों को जाप करना शुरू कीजिए। ओके, कल का लास्ट दिन हो जाएगा, आज 25 तारीख है, कल 26 है, राइट, कल लास्ट डे है। तो जब जब कोई चीज़ शुरू होती है, पहला दिन होता है किसी चीज़ का, तो उसकी एनर्जीज बहुत हाई होती है, और जब वो बिल्कुल लास्ट में आ जाता है, जब समापन हो रहा होता है, तो भी उस दिन उसकी एनर्जी बहुत हाई होती है। तो इसी चीज़ को मन में रखते हुए आज कल दो दिन हैं, जो लोग बाद में देख रहे हैं वो तब से भी शुरू कर सकते हैं। माँ का ये मंत्र आ, कभी भी आप जाप करो, आपको हेल्प ही मिलती है। अभी फ़िलहाल क्योंकि इतना एक्टिव डे है तो प्लीज़ मिस मत कीजिए। आज और कल दो दिन अच्छे से आप माँ के इस मंत्र का क्लीम क्लीम कामाख्या क्लीम क्लीम नमः का अगर आप लिखना चाहो तो रेड कलर के पेन से 108 टाइम्स 108 बार लिखिए। बीच में आप एक सर्कल बना करके अपनी विशेज़ को लिखिए, प्रेजेंट टेंस में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, या तो चाहें तो इस मंत्र को एक जगह आराम से बैठ करके जाप कर सकते हैं। और गर्ल्स के लिए बता दूं कि आपको इस मंत्र को करने के लिए पीरियड्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ओके, सो आप आराम से बैठ के जाप कीजिए इन मंत्रों का और माँ से प्रार्थना कर सकते हैं अपने लाइफ में आप जो भी पाना चाहते हैं किसी भी wish के लिए, राइट, relationship हो या फिर कोई और आपकी विशेज़ हो उसके लिए, कि आपको भी वो आकर्षण की शक्ति मिले कि आप हर चीज़ अपनी लाइफ में, हर खुशी अपनी लाइफ में आकर्षित कर पाएँ। ये सक्सेस स्टोरी इनको इनकी है, कामाख्या माँ से ही रिलेटेड है और अम्बुबाची मेले से ही रिलेटेड है। तो ये मैं बता देती हूँ आप लोगों को। ये लिखते हैं, दीदी I am sharing my success story here regarding meeting my SP after one month. The me and my SP had some issues with our relationship and regarding its transparency. I was totally devoted in the relationship, but uh, though she made me feel special at first, but slowly I felt I was taken for granted. But फिर भी हम लोग uh, हम लोगों का हर दिन एक बार बातें होता था। कभी-कभी मैं अगर कॉल नहीं करता तो 2-3 दिन बाद वो खुद कॉल करती थी। ऐसी आ, मतलब ऐसे भी बातें हो जाती थी इन लोगों की। फिर आ, मैंने love वाइब्रेशन भेजा, रेड तारा माँ चैंटिंग किया, बहुत कुछ किया। रिजल्ट ये हुआ कि धीरे धीरे हम लोग दोस्त की तरह बातें करने लगे। And we didn't meet for last one month. I was thinking नहीं इस बार मैं मीट करने को बोलूँगा। Let her say to me. अच्छा, I am from Assam. यहाँ कामाख्या मंदिर में अम्बुबाची मेला चल रहा है फ़िलहाल। मेरा बहुत दिन से wish था कि कामाख्या माँ के मंदिर जाऊँ उन उसके साथ। मैं माँ कामाख्या से pray करता रहा, माँ हमें ले जाएं मंदिर में। You won't believe ma'am, few days back उसने खुद मुझे बोला चलो अम्बुबाची मेले में चलते हैं, कामाख्या जाते हैं। I said हाँ देखते हैं, उतना रिस्पॉन्स नहीं दिया मैंने। कुछ दिनों से बहुत एंजल नंबर्स दिख रहे थे। I was sure हाँ कुछ तो होने वाला है। आज सुबह आई चैंटेड कामाख्या क्लीम मंत्रा जो मैंने अभी आपको बताया, एंड सेड माँ आज तुझे बुलाना ही होगा, मेला कल ख़त्म हो जाएगा। फिर आज सुबह she texted Kamakhya कब जाओगे, फिर कॉल करके बोला शाम को चलते हैं चलो। And then we and two of our friends we went to Kamakhya temple today. I bowed down to Ma Kamakhya for fulfilling my desires. She is really goddess of desires. Jai Ma Kamakhya, Jai Tara Ma. Thank you, thank you, thank you universe. I have full faith. सब ठीक होगा धीरे धीरे। जय माँ कामाख्या, लिटरली जय माँ कामाख्या। कामाख्या माँ सच में, ये जो एक वर्ड लिखा है इन्होंने, माँ Kamakhya is the goddess of desires, seriously goddess of desires हैं। आप लोग भी प्लीज़ उनके मंत्रों का इस्तेमाल कीजिए। और अब भी माँ की शक्तियाँ जागरूक हैं एक तरह से समझ लीजिए, हमेशा ही जागृत हैं, लेकिन फिर भी कुछ टाइम ऐसे डिवाइन डेज आते हैं जिनकी बात मैं हमेशा करती हूँ। ओके, सो प्लीज़ अभी आप लोग जो जा सकते हैं बिल्कुल जाइए, कामाख्या माँ के दर्शन करके आइए। जब हम ऐसी जगहों पे जाते हैं तो वहाँ पे जब आप उस ऑरा, उस एनर्जी फील्ड में आते हो तो आपको एक अलग सी ऊर्जा, एक अलग सी शक्ति मिलती है। ओके, जो लोग नहीं जा सकते वो अपने ही घर में बैठ करके माँ का ध्यान करें, उनके मंत्रों का जाप करें, स्क्रिप्टिंग करें, माँ से आकर्षण की शक्ति मांगिए आप लोग अपने लिए। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि एक पर्टिकुलर wish चाहिए बस उसी लिए माँ को आराधना है या उसी लिए माँ को माँ को पुकारना है। कभी-कभी बिना कुछ मांगे भी आप ईश्वर से कनेक्ट करने की कोशिश करो, बिना किसी wish के भी कनेक्ट करने की कोशिश करो। वाई? बिकॉज जब उस टाइम पे आपको आकर्षण की शक्ति मिलेगी तो ज़िंदगी में कभी कुछ मांगने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, चीज़ें आराम से आसानी से आपको मिलती चली जाएंगी। ओके, सो ये मंत्र आप लिख सकते हैं, मैंने आपको बता ही दिया, जाप कर सकते हैं। कंटिन्यूअस कितने दिन करना है और इन पेपर्स का क्या करना है, ये सवाल आपके आएंगे। हाँ, इन पेपर्स को जब आप लिख लोगे, आप कम से कम भी तो अगर लिखना शुरू ही किया है तो 11 दिन तो लिख लेना। आज से करो, कल से करो या कल के बाद से करो, जब भी लिखना शुरू कर रहे हो तो 11 दिन तो लिखो। 11 दिन के बाद आप ये सारे पन्नों को या तो पानी में बहाओ, नहीं तो मिट्टी में दबा दो। जलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मंत्र लिखे हुए हैं इसमें। ठीक है, मिट्टी में या पेड़ के नीचे किसी मिट्टी में भी दबा सकते हो आप आराम से, राइट। जाप करना है अगर क्लीम क्लीम कामाख्या क्लीम क्लीम नमः का, तो रोज़ सुबह नहा धो करके एक दिया जलाएं, ओके, और फिर आराम से बैठें, जाप करें।
माँ से आकर्षण की शक्ति मांगे आप लोग अपने लिए, सिर्फ आकर्षण की शक्ति अगर वो मिल गई तो हर wish में आपको हेल्प मिलेगी, एक पर्टिकुलर wish ही नहीं, राइट। Self love अपना रेज करें आप लोग सभी। So that's all, thank you so much and God bless you all.